नमस्कार, आज की Video में हम बात करेंगे Sinusitis के बारे में। Sinusitis एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और बहुत सारे लोगों में ये देखने को मिलती है। हमारे जो चेहरे की हड्डियां होती हैं इनमें कुछ खाली स्पेसेस होती हैं, होलो स्पेसेस होती हैं, जिनको हम साइनस बोलते हैं। इन साइनसेस का काम होता है कि म्यूकस को प्रोड्यूस करना और नोज के थ्रू ड्रेन आउट कर देना। इन होलो स्पेसेस की जो मेम्ब्रेन है उनमें जब इन्फ्लामेशन हो जाती है किसी भी कारण से, तो उस कंडीशन को हम Sinusitis बोलते हैं। कारणों में सबसे पहला कारण है intake of adverse food combinations, जैसे कि बहुत ज़्यादा ऑयली, ड्राई, स्पाइसी फूड्स का खाना या फिर ऐसे खाने खाना जिनकी की डाइजेशन होना काफ़ी डिफिकल्ट है, जो हैवी फूड्स हैं। जब हमारी बॉडी के अंदर कफ दूषित हो जाता है तब वो कफ हमारी जो होलो स्पेसिस हैं, जिनको कि मैंने साइनस बताया, वहाँ पर जाकर एक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो जाता है और उसके एक्यूमुलेशन की वजह से कंजेशन स्टार्ट हो जाती है और ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आने लगती है। जब पित्त दूषित हो जाता है तब यही पित्त इन्हीं टिश्यूज़ की मेम्ब्रेन्स में जाकर इरिटेशन कॉज करता है, इन्फ्लामेशन कर देता है और Sinusitis की प्रॉब्लम को और भी एडवर्स कर देता है। इसके अलावा बार बार बैक्टीरियल इन्फेक्शंस का होना, एलर्जीज़ का होना या जिनकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा कम है उनमें ये रिपीटेड इन्फेक्शंस होना, more exposure to cold, dusty या ड्राई weather, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है इसका, Sinusitis का। सिम्टम्स में फीवर देखा गया है, हाई ग्रेड फीवर तक भी हो जाता है, आंखों के नीचे बहुत ज़्यादा प्रेशर फील होता है, हेडेक्स बहुत रहते हैं, वीकनेस, फटीग रहता है, एंग्जाइटी ज़्यादा रहती है, रात के समय ज़्यादा ड्रेनेज होती है, पोस्ट नेजल ड्रिप स्टार्ट हो जाती है। जो संबंधित साइनसेस हैं, जहाँ जहाँ पर जिन जिन साइनसेस में भी इन्फेक्शन हुई है, अगर उन वहाँ पर प्रेस करें हम तो वहाँ पर पेन होता है। सिर को आगे की ओर झुकाने में पूरे सिर में या चेहरे पर पेन होता है। लॉस ऑफ स्मेल भी कई कई केसेस में देखी गई है और जैसे कि मैंने पहले भी बताया, कंजेशन की वजह से नाक से सांस लेने में बहुत दिक्कत होती है। Ayurveda में Sinusitis के ट्रीटमेंट को तीन भागों में विभाजित किया गया है, शोधन चिकित्सा, शमन चिकित्सा और रसायन चिकित्सा। शोधन चिकित्सा मतलब डिटॉक्सिफिकेशन, जितने भी टॉक्सिन्स बॉडी के अंदर एक्यूमुलेट हो गए हैं या पैदा हो गए हैं उनको बॉडी से बाहर निकाल। तो शोधन चिकित्सा में वमन है करवाया जा सकता है, नस्य है, शिरोविरेचन है, धूम्रपान है और कफहर चिकित्सा, ये सभी शोधन चिकित्सा के अंतर्गत आता है। इसके बाद बात करेंगे शमन चिकित्सा की। शमन चिकित्सा में बहुत सारे रस हैं जिनका प्रयोग किया जा सकता है, जैसे कि महालक्ष्मी विलास रस है, लघु सूत शेखर रस है, कफ कुठार रस है, श्वास कुठार रस है, इन सब रसों का प्रयोग किया जाता है। भस्मों में कासीस भस्म है, ताम्र भस्म है, इनका प्रयोग किया जाता है। और सिरप्स में कनकासव है, पिपलियासव है, ये सब चीज़ें, ये सब मेडिसिन काफ़ी हेल्पफुल हैं Sinusitis के ट्रीटमेंट के लिए। लेकिन ऐसा नहीं है कि मैंने आपको ये मेडिसिन बता दी और आपने मार्केट से ले ली और आपने खानी स्टार्ट कर दी, ऐसा नहीं है। अकॉर्डिंग टू पेशेंट, मैं अपनी हर Video में बताती हूँ, according to patient dose vary करती है, मेडिसिन वेरी करती है। देखिए कोई भी डिजीज़ बॉडी के अंदर होती है वो सिर्फ एक ही कारण से होती है कि इम्यूनिटी कम है बॉडी की। तो आयुर्वेद, आपके जो आयुर्वेदिक चिकित्सक हैं वो आप सबसे पहले तो आपकी बॉडी के कॉन्स्टिट्यूशन का एनालिसिस करेंगे कि आपकी बॉडी पित्त प्रधान है, कफ प्रधान है या वात प्रधान है। उसके बाद इस चीज़ का एनालिसिस होगा कि कौन सा दोष आपकी बॉडी के अंदर दूषित हुआ है, कितनी मात्रा में दूषित हुआ है। उसके अकॉर्डिंग आपकी मेडिसिन को कस्टमाइज़ किया जाता है और बॉडी टू बॉडी ये वेरी करता है। इसलिए मैं बार बार आपको रेकमेंड करती हूँ, किसी भी यूट्यूब की Video से सुनकर कोई भी मेडिसिन ऐसे ही कभी भी ऑर्डर मत कीजिए। हमेशा अपना बॉडी का एनालिसिस करवाइए, उसके बाद अपने आयुर्वेदिक फिजिशियन से ही अपना Ayurvedic treatment करवाइए। इम्यूनिटी, अब जैसे कि पहले मैंने इम्यूनिटी की बात की, तो इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए Ayurveda में रसायन का प्रावधान दिया गया है। रसायनों में वर्धमान रसायन है, दशमूल रसायन है, व्याघ्र हरित की है, चित्रक हरित की है, अगस्त्य हरित की है। वही इनकी डोज वेरी करेगी और मैटर करेगी कि किस पेशेंट को कितनी देनी है, लेकिन ये काफ़ी इफेक्टिव हैं जो कि एडमिनिस्टर की जा सकती हैं Sinusitis के पेशेंट के लिए। एक रेमेडी मैं आपको बता देती हूँ जो ऑलमोस्ट हर Sinusitis के पेशेंट को दी जा सकती है, वो है दशमूल और त्रिकटु की डिकॉक्शन बनाकर उसको शहद के साथ मिक्स करके देना। ये काफ़ी इफेक्टिव है, दिन में एक बार इसको दिया जा सकता है, एक हफ्ते तक इसका सेवन किया जा सकता है बड़े आराम से। डूज में सबसे पहले तो आपको कंप्लीट रेस्ट करना है, माइंड को शांत रखना है, एंग्जाइटी नहीं लेनी है, वार्म सूप्स लेने हैं, टीज़ कॉफ़ीज़ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। इसमें जिंजर गार्लिक का थोड़ा सा सेवन बढ़ा दीजिए, हल्दी वाला गर्म दूध is very effective, जो अंदर इन्फ्लामेशन उसको ये कम करने में काफ़ी हेल्पफुल है। भुने हुए चने को थोड़ा सा गर्म करके इसका सेवन किया जा सकता है। इसके अलावा मूंग दाल, कुल्थी दाल, ये दोनों दालें बहुत इफेक्टिव हैं, इनका सूप बना के भी पिया जा सकता है या इनको एज it is भी कंज्यूम किया जा सकता है दाल बनाकर। खाने में मसालों की इंटेक बढ़ा दें, जैसे कि लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज पत्ता, जावित्री, सिनेमन, इन सब चीज़ों का सेवन आप खाने में थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। Massage on face is very helpful. जो साइनसिस की जो प्लेसेस हैं, ये जो होलो स्पेसेस हैं, यहाँ पर तिल के तेल की मसाज की जा सकती है और इसके बाद आप थोड़ा सा स्टीम भी ले सकते हैं। Vitamin C is very very helpful in building up the immunity. Vitamin C के सप्लीमेंट्स भी लिए जा सकते हैं या विटामिन रिच फूड्स जो हैं उनकी भी इंटेक आपको बढ़ा देनी चाहिए।
डोंट्स में आपको ज़्यादा धूल मिट्टी वाले एरिया में नहीं जाना है, अपने आप को जितने ज़्यादा एलर्जेंस या पोल्यूटेंट से बचा सकें बचाएं। आपको हैवी फूड्स नहीं खाने हैं, जैसे कि मैंने पहले भी बात की। ऑयली स्पाइसी फूड्स नहीं लेने हैं, जंक फूड, फास्ट फूड किसी भी तरह का नहीं लेना है। इसके अलावा दिन में नहीं सोना है आपको, सिर्फ रात को ही अपनी नींद पूरी करनी है। केला, घी, अचार, तेल, इन सब चीज़ों का सेवन नहीं करना। दही को आपने थोड़ा सा अवॉइड करना है। फ्रिज की लगी हुई ठंडी चीज़ कोई भी नहीं लेनी है, आइसक्रीम नहीं लेनी है आपने, आइस भी नहीं लेनी है। पानी अगर पीना है तो नॉर्मल वाटर पीजिए और हो सके तो थोड़ा सा वार्म करके पीजिए। इसके अलावा आलू, अरबी, उड़द की दाल, इन सब चीज़ों से परहेज रखना है। I hope ये Video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। इसके अलावा अगर आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं या आयुर्वेदिक कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे whats app पे कांटेक्ट कर सकते हैं। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। Thank you for listening to me. Have a nice day. Bye bye.